नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज है 14 नवंबर 2022। आज हम लोग देखेंगे कि हमारे द हिंदू के समाचार पत्र में कौन-कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला आर्टिकल प्रश्न संख्या 9 पर आपको मिलेगा, जिसको आप अपने थर्ड पेपर से जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग सूचना प्रौद्योगिकी की बात करते हैं। यहां पर देखिए, इस आर्टिकल में डेटा लोकलाइजेशन के बारे में यहां पर राइटर बता रहे हैं। राइटर का कहना है कि क्या जो डेटा का लोकलाइजेशन है, यानी कि स्थानीकरण जिसको बोलते हैं, उसकी रिक्वायरमेंट है भारत में, अभी उसकी कितनी आवश्यकता है, इस बारे में ये पूरा आर्टिकल निकला है। तो इस आर्टिकल के अंदर जाने से पहले हमको पता होना चाहिए कि डेटा लोकलाइजेशन होता क्या है। जैसे कि मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि जब भी कोई शब्द आपके सामने नया आता है ना, तो उसको बारे में अगर आपको नहीं पता है तो उसका संधि विच्छेद करा करिए। तो लोकलाइजेशन का मतलब क्या हो जाता है, स्थानीकरण। स्थानीकरण का मतलब है, जो देशी भाषा में अगर मैं बात करूं तो भारत के अंदर की जो भी चीजें होंगी। तो डेटा स्थानीकरण का मतलब होता है कि भाई हमारे भारत के भूभाग के अंदर जितने भी लोग रहते हैं उनका कोई भी डेटा है, चाहे वो व्यक्तिगत डेटा है या वो गैर व्यक्तिगत डेटा है। बड़े ध्यान से समझिएगा, चाहे वो व्यक्तिगत यानी कि पर्सनल डेटा है या नॉन पर्सनल डेटा है, ये दोनों ही डेटा भारत के बाहर कहीं पर भी स्टोर नहीं होंगे, भारत के भूभाग के भीतर। ठीक है, इस चीज को लिखते भी जाइएगा फ्लो चार्ट के माध्यम से, जैसे मैं बना रहा हूं। तो भारत के भूभाग के भीतर ही इसको क्या करा जाएगा, स्टोर किया जाएगा। तो इस टाइप के जो सिद्धांत होता है उसको हम लोग बोलते हैं डेटा लोकलाइजेशन। अब देखिए होता क्या है, मान लीजिए यहां पर कोई व्यक्ति है एक्स, ठीक है, इसका डेटा भारत के भूभाग के बाहर, उदाहरण के तौर पे संयुक्त राज्य अमेरिका की बात कर लें तो वहां पर अगर स्टोर होता है तो ये डेटा लोकलाइजेशन नहीं कहलाएगा। डेटा लोकलाइजेशन का सीधा सा मतलब यह है कि भारत के जितने भी नागरिक हैं उनका डेटा भारत की जो टेरिटोरी है, भारत का जितना भूभाग का क्षेत्रफल है, उसी के अंदर कहीं ना कहीं स्टोर करिए, आप इसको बाहर ले जा नहीं सकते। अब देखिए ये ऐसा होता कैसे है। मान लीजिए यहां पर आप बोलेंगे कि सर हम तो कभी अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया नहीं गए, उसके बाद भी हमारा डेटा अमेरिका में कैसे स्टोर हो गया। तो उसी के लिए मैंने आपके सामने एक उदाहरण के तौर पे डायग्राम निकाला है, इसको ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। देखिए यहां पर क्या बताया जाता है कि मान लीजिए हम लोग क्या करते हैं, आज के दौर में सबके पास मोबाइल फोन है, सबके पास शॉपिंग की एप्लीकेशंस है। आप अमेजॉन पे जाते हैं, ठीक है, आपको अमेजॉन पे कोई जूता लेना है, तो अब वो जूता जो है वो मान लीजिए एडिडास का है, और अमेजॉन जो है ये कहाँ की कंपनी है, ये यूएसए की कंपनी है। तो आप क्या करते हो, जूते की साइट पर जाते हो, वहां पर उसको फोल्डर को खोलते हो और वहां पर क्या करते हो, उसको बाई कर लेते हो। अब यहां पर आपने क्या करा, जब आप अमेजॉन से बाई करते हैं तो अमेजॉन पे अकाउंट बनाने के लिए आप अपना वहां पर एड्रेस डालते हैं, ठीक है, आप अपना वहां पर ईमेल डालते हैं, अपना नाम लिखते हैं, और यदि आप कैश ऑन डिलीवरी नहीं करते हैं तो आप अगर कार्ड से पेमेंट करते हैं तो अपने जो कार्ड की डिटेल है ये भी वहां पर डालते हैं। तो कहने का मतलब है, देखिए आपका एक व्यक्तिगत डेटा भी यहां पहुंचा, कार्ड डिटेल, इसको आप बोल सकते हो कि आपका एक तरीके का आर्थिक डेटा जो है ये भी उस अमेजॉन के पास चला गया।
अब ये सारा जो डेटा है ना, जो आप अपनी एप्लीकेशन में इंसर्ट करते हैं कोई भी शॉपिंग करने के लिए, ये क्या होता है, ये अमेजॉन जो कंपनी है, अब इसका मेन सर्वर कहां पे लगा होता है, यूएसए के अंदर। तो यही डेटा ये कहां पर स्टोर कर देती है, यूएसए में। अब आप कभी अमेरिका नहीं गए होंगे अभी तक, और उसके बाद भी जो आपका डेटा है वो कहां पर स्टोर हो गया, वो स्टोर हो गया यूएसए पे। तो इसी को बदलने के लिए आरबीआई ने बोला था, आरबीआई ने गाइडलाइन दी थी कि जितनी भी ये कंपनियां होती, जैसे अगर फेसबुक का उदाहरण ले लें तो फेसबुक पे क्या है, आपको अपनी आईडी बनानी है, अपना अकाउंट बनाना है, तो आप उसमें नाम, अपना एड्रेस, ईमेल आईडी, ये सारी चीजें देते हो। तो फेसबुक भी कहां की कंपनी है, यूएसए की, तो ये भी अपना डेटा कहां पे स्टोर करती है, यूएसए में। तो आरबीआई ने बोला था ऐसी कोई भी कंपनी है, अमेजॉन हो गया, फेसबुक हो गया, तो ये जो भारतीयों का डेटा है ये कृपा करके आप अपने यूएसए में स्टोर नहीं करोगे, आप इंडिया के अंदर ही अपना कोई ऐसी सर्विस लगाओ, डेटा एलोकेशन यहां पर बड़े-बड़े सर्वर लगाइए, स्टोरेज कैपेसिटी लगाइए और इनका डेटा आप यहीं पर स्टोर करिए। समझ में आया? अब देखो, अब क्या होता है ना, यहां पर इस डेटा का उपयोग इतना, इसके बारे में चर्चा क्यों होती है, जो ये डेटा है इसके बारे में इतनी चर्चा होती क्यों है? तो देखिए, चाहे बात करी जाए आर्थिक डेटा की, जैसे मैंने आपको बताया आपके के कार्ड का डिटेल, क्रेडिट कार्ड का, डेबिट कार्ड का, पासबुक का, ये सारा डिटेल हो गया, ठीक है। रणनीतिक रूप से राजनीति में डेटा का किस तरीके से उपयोग हो सकता है, स्वास्थ्य का अपना डेटा होता है, आप किसी भी हॉस्पिटल में जाते हैं वहां पर अपना इलाज कराते हैं तो वहां पर आपकी एक प्रॉपर फाइल बनती है। अब मान लीजिए कुछ डेटा ऑनलाइन स्टोर, अगर बहुत बड़ा कोई हॉस्पिटल है उसकी अपनी कोई वेबसाइट है तो वो वहां पर भी स्टोर करता है, ठीक है। एजुकेशन के पर्पज से जब भी हम स्कूल्स में होते हैं या कॉलेजेस में जाते हैं या और हायर एजुकेशन में जाते हैं तो हमारा डेटा उनके पास भी स्टोर रहता है, हमारे माता पिता का नाम, हमारे घर का एड्रेस, हमने क्या क्या पढ़ाई करी है, कौन से ईयर में हमने कौन सी क्लास पढ़ी है, ये सारी चीजें। बात करी जाती है पर्यावरण को लेके, ठीक है। तो इतनी सारी हमारी लाइफ की सेक्टर्स में इस डेटा का उपयोग हो सकता है। जो सरकारें होती हैं ना, वो कोई भी निर्णय लेती हैं, कोई भी योजना बनाती हैं, वो चाहे कोई आर्थिक योजना हो या कोई सामाजिक योजना हो, तो उस योजना को बनाते समय वो क्या करती है, इन सारे डेटा की हेल्प लेती है, तभी एक अच्छा निर्णय ले पाती है कि भाई कितने लोग यहां पर ऐसे हैं जिनको वास्तविकता में आरक्षण की आवश्यकता है, कितने लोग गरीबी से नीचे हैं। अब ये गरीबी से नीचे वाली चीजें कैसे पता लगती हैं कि भाई उसके बैंक अकाउंट में कितना पैसा आ रहा है, अब जनधन के अकॉर्डिंग सबका बैंक अकाउंट खुला है, ठीक है, तो ये सारी चीजें पता लगती हैं, किसको किसको सब्सिडी हमें किस सेक्टर में ज्यादा देनी है, स्वास्थ्य सुविधाएं हमें किस लोगों को ज्यादा देनी है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो सरकार यूज करती है। अब इसी इंफॉर्मेशन का जो है मिसयूज भी हो जाता है बहुत बार। जैसे आप देखते होंगे अमेरिकी चुनाव में कई बार जो विपक्षी पार्टियां हैं वो ये आरोप लगाती हैं कि ये फेसबुक जैसी जो कंपनियां हैं या फिर कैम्ब्रिज एनालिटिका का नाम सुना होगा आपने, तो इन्होंने क्या करा था कि जो सूचनाएं थी अमेरिकन पीपल की वो लीक करने का प्रयास करा था। देखिए इस सूचना से ना काफी हद तक ये पता लगता है, जैसे आप अगर कोई सोशल नेटवर्किंग साइट यूज करते हैं, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, व्हाट्सअप हो गया, तो यहां पर क्या है कि आप अपने जो पॉलिटिकल ओपिनियन है, जो आपके राजनीतिक विचार हैं, उनको भी आप शेयर करते हो। कोई गवर्नमेंट की योजना आई आपको नहीं पसंद आई तो आपने अपने फेसबुक में लिख दिया, या फिर अगर कोई गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया तो उसको आपको अप्रिशिएट करने के लिए आपने अपने फेसबुक में रख दिया। तो इससे क्या होता है, किसी भी फेसबुक का यूजर का आप फेसबुक अकाउंट देखेंगे तो उससे आपको ये पता लग जाएगा कि ये क्या सोचता है, कौन सी पार्टी को सपोर्ट करता है। तो पार्टियां इसी डेटा को यूज करके उस पर्टिकुलर क्षेत्र के अंदर अपना प्रचार प्रसार बढ़ा सकती हैं। अब जो उन्होंने अच्छे काम करे हैं, जहां पर उनको लगता है कि उनका जो वोट बैंक है वो कम है, वहां पर और अच्छे से अपने कामों को दिखा सकती हैं। तो इस तरीके से इन सारे डेटा का मिसयूज भी होता है। तो यहां पर राइटर यही कहते हैं इस आर्टिकल में कि भाई ये क्या इतना आवश्यक है अभी डेटा का जो लोकलाइजेशन है हमारे लिए। अब देखिए, जो मैंने आपको बताया डेटा स्थानीयकरण के बारे में, तो ये याद रखिएगा सबसे पहली बार जो न्यायमूर्ति श्रीकृष्ण समिति थी, इसके रिपोर्ट में हमारे डेटा संरक्षण पे बेसिकली बात करी गई थी। तो डेटा सुरक्षा पर कौन सी समिति बनाई गई थी, यदि ऐसा प्रश्न आता है तो इस समिति का नाम जरूर याद रखिएगा। इन्होंने ही इस समिति में बताया था कि सीमा पार जो हम लोग ट्रांसफर कर देते हैं ना और जो स्टोरेज करते हैं, अब इंडिया का जो डेटा है वो फ्रांस में, यूएसए में, जर्मनी में जाके स्टोर होता है। तो ये क्या हुआ, एक तरह से ट्रांसफर हो रहा है और वहां पर क्या हो रहा है, इसका भंडारण भी हो रहा है। तो इस पर क्या करी जाए, रोक लगाई जाए। भारत में ही क्या करना है, डेटा सेंटर को संग्रहित करना है। उन कंपनियों को बोला जाता है, अमेजॉन को, फेसबुक को, कि आप अपने डेटा सेंटर भारत में ही लगाइए। अब चूंकि इतना बड़ा डेटा सेंटर लगाना है और उसमें जो स्टोरेज की कैपेसिटी है वो भी अत्यधिक होनी चाहिए, तो इसमें क्या होता है, इनमें लगता है पैसा। तो जब पैसा लगता है तो ये कंपनीज जो हैं ये काम करने से पीछे हटती हैं। अब अगर बात करी जाती है कि ये यहाँ पे राइटर बोल रहे हैं कि लाभ क्या-क्या है इसमें, ठीक है, ऐसा क्यों आवश्यक क्यों है, तो देखिए सबसे बड़ी बात तो है प्राइवेसी की, ठीक है। आप मेरे देश के जो नागरिक हैं उनके डेटा का कहीं पर और यूज नहीं कर सकते। अब मान लीजिए जो इंडिया के शत्रु देश हैं, ठीक है, वो इस डेटा को उपयोग कर सकते हैं कोई भी फेक न्यूज फैलाने पे। उनको पता लग जाएगा कि भाई ये व्यक्ति जो है वो इस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट नहीं करता है, तो वो हमेशा उसको ऐसे ही पोस्ट भेजेंगे जो पॉलिटिकल पार्टी के विरोध में होगी, बहुत सारी फेक न्यूज भेजेंगे। अब आप अक्सर देखते होंगे, जैसे आप गूगल पे कोई भी चीज सर्च करते हैं या यूट्यूब में आप वीडियोस देखते हैं, ठीक है, तो जैसे आप मान लीजिए यूट्यूब में BYJU'S IAS का रेगुलर वीडियो देखते हैं, तो आपको क्या होता है, जब यूट्यूब का जो होम पेज होता है इसमें आपको BYJU'S IAS से जुड़े हुए या UPSC की नॉलेज से जुड़े हुए बहुत सारे वीडियोस ऑटोमेटिकली आपके होम पेज पर आने लगते हैं। तो ये कैसे आता है होम पेज पर, क्यों? क्योंकि यूट्यूब का जो सर्वर है ना वो ये वॉच करता है कि आप रेगुलरली कौन से वीडियोस ज्यादा देखना पसंद करते हो। आप मान लीजिए बाइक के शौकीन है तो बाइक राइड के वीडियोस देखते हैं, तो आपके होम पेज पर बाइक राइड के कई सारे वीडियोस आने लग जाएंगे अपने आप। तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई ये चीजें वॉच कर रहा है, तो यहां पर हमारी गोपनीयता पे खतरा आ जाता है। प्लस बात करी जाती है इस इंफॉर्मेशन का, अगर किसी दे, देश के अगेंस्ट कोई शत्रु देश यूज करता है तो यहां पर हमारी संप्रभुता की भी बात आ जाती है, ठीक है।
अब दूसरा संप्रभुता को आप ऐसे भी जोड़ सकते हो कि भाई हमारी जो आंतरिक नीतियां हैं वो हम स्वयं डिसाइड करेंगे। तो यदि हमारी आंतरिक नीतियां आरबीआई ने बोला सरकार से कि आप कोई ऐसा नियम लाइए जिसमें भारत का डेटा भारत में ही स्टोर रहे, तो ये दूसरी कंपनीज को मानना पड़ेगा क्योंकि वो भारत के अंदर अपना बिजनेस करती हैं। तो भारत की संप्रभुता की रक्षा होती है यहाँ पर। यहाँ पर देखिए जो जवाबदेही है उसकी निगरानी रख सकते हैं। अब मान लीजिए फेसबुक के माध्यम से कई बार आप न्यूज सुनते होंगे, कोई फेक न्यूज जो थी वो क्या होती है, बहुत तेजी से फैलती है और उसके कारण क्या होता है, समाज में हिंसा होने के चांसेस रहते हैं। तो कम से कम फेसबुक इसके लिए जिम्मेदार है क्योंकि उसने अपना डेटा सेंटर यहां पे लगा रखा है, तो उसकी जिम्मेदारी होगी वो जवाब दे कि ये चीज कैसे हुई यहाँ पे। किसी और डेटा, अगर किसी ने कंप्लेन करता है कि मेरे डेटा का मिसयूज हुआ है, तो यहां पर ये सब कंपनियां जो हैं वो जवाबदेही होंगी। अब दूसरा, ये तो बात हो गई कि इन कंपनीज के बारे में। भारत के अंदर भी जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज होती हैं, सीबीआई हो गई, ईडी हो गई, आईबी हो गई, तो ये सारी एजेंसीज को अब डेटा चूंकि यूएसए में स्टोर है, हम यूएसए से डेटा मांगेंगे तो हो सकता है वो कल को देने को मना कर दे, परंतु डेटा मान लीजिए बैंगलोर में स्टोर है, हैदराबाद में इनके सर्वर पर स्टोर है, तो ये तो भारत के क्षेत्राधिकार में आता है। तो यहाँ पर ये जो सारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ये जांच करने के पर्पज से इस डेटा को इन कंपनी से मांग सकती हैं और, और इन्हें ये डेटा देना पड़ेगा। ठीक है, रोजगार में वृद्धि कैसे हो सकती है भाई, जब डेटा सेंटर लगाया जाएगा तो उसको मैनेज करने के लिए कई सारे लोगों की आवश्यकता होगी, तो रोजगार का एक नया सेक्टर यहां पे सामने आ जाएगा। तो ये सारे लाभ होते हैं डेटा के स्थानीयकरण के। चलिए अगला आर्टिकल आपको प्रश्न संख्या आठ पे मिलेगा, इसको आप सेकंड पेपर से जोड़ सकते हैं जहां पर हम लोग एजुकेशन के बारे में बात करते हैं। देखिए पीएचडी को लेके ना जो यूजीसी है, ठीक है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, तो इसने कुछ नए नियम निकाले हैं कि पीएचडी अब थोड़ा सा करना जो है आसान हो जाएगा, प्लस पीएचडी के अंदर जो एनरोलमेंट है वो भी अत्यधिक मात्रा में हो। तो अब ये वाला आर्टिकल ना, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट कहां पर हो जाएगा, अब यहां से इंपॉर्टेंट हो जाएगी एक तो यूजीसी संस्था के बारे में जानना, यहां से प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ सकता है। दूसरी बात करें कि निबंध लेखन पे या मुख्य उत्तर परीक्षा में इस आर्टिकल जो रेगुलेशंस यहां पर यूजीसी ने बताए हैं उनको आप यहां पर मेंशन कर सकते हो। ठीक है, जैसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है तो कहीं पर भी प्राथमिक शिक्षा की बात आएगी या हायर एजुकेशन की बात आएगी तो वहां पर आप इसके पॉइंट कोट कर सकते हो। उसी तरीके से हायर एजुकेशन में भी आप इस आर्टिकल के पॉइंट्स वहां पर कोट कर सकते हैं। अब देखिए यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो है उसने पीएचडी के लिए कुछ नए रूल्स निकाले हैं कि पीएचडी में कौन-कौन व्यक्ति पीएचडी के लिए एलिजिबल हो जाएगा। तो यहां पर इस आर्टिकल में मैं आपको बताता हूं, सबसे बड़ी चीज यहां पर क्या कर दी गई है कि जो एमफिल की रिक्वायरमेंट थी उसको खत्म कर दिया गया है कि भाई एमफिल होना चाहिए तभी आप पीएचडी कोर्स में एनरोल हो सकते हो। तो इस चीज को यहां पर समाप्त कर दिया गया है। जो भी ग्रेजुएशन प्रोग्राम है ना, चार ईयर का जो ग्रेजुएशन प्रोग्राम होता है उसके बाद जो पीएचडी है उसके लिए जो कैंडिडेट्स हैं वो रजिस्टर कर सकते हैं। अब यहां पर जो नियम निकाले गए हैं उसको नाम दिया गया है UGC minimum standard and procedures for award PhD degree regulations 2022। अब कोई भी कैंडिडेट है पीएचडी में रजिस्टर कराना चाहता है तो उसको क्या करना पड़ेगा, जैसे कोई भी व्यक्ति है वो ग्रेजुएशन कर लेता है, ठीक है, चार साल का उसका ग्रेजुएशन रहता है, तो ग्रेजुएशन के बाद हम लोग मास्टर्स की डिग्री में एडमिशन लेते हैं। तो मास्टर्स की डिग्री मान लीजिए दो साल की है, तो आपने एक साल अगर कंप्लीट कर लिया है तो भी आप पीएचडी में एनरोल करा सकते हैं। अब जिसने तीन साल का ग्रेजुएशन प्रोग्राम करा हुआ है, उसके बाद यदि वो मास्टर की डिग्री कर रहा है, दो साल का उसका ये प्लान है, ठीक है, तो उसमें भी वो एनरोल करा सकता है। कब? जब उसके 55% मार्क्स या फिर इसी के समतुल्य जो ग्रेड्स होंगे वो उसके बैचलर में, यानी कि बैचलर की डिग्री में उसके पास होने चाहिए। यहां पर कोर्स वर्क जो है ना, उसके में भी कुछ संशोधन करा गया है। पहले क्या होता था, यहां पर कैंडिडेट को बोला जाता था कि अपना जो कोर्स वर्क है उसको फिनिश करिए, और फिनिश केवल नहीं करना है, आपको इसमें क्या करना है कि जो क्रेडिट्स होते हैं तो मिनिमम चार क्रेडिट इसमें आपको लाने होंगे। और दूसरा, ये जो कोर्स वर्क है ये आपको फिनिश कब करना है, इसमें भी ये शर्त थी कि फर्स्ट सेमेस्टर में और नहीं तो सेकंड सेमेस्टर तक आपको अपना कोर्स वर्क फिनिश करना है। बट नए रेगुलेशंस में क्या हुआ है, अब बोला गया है कि जितने भी पीएचडी के स्कॉलर होंगे, जो भी पीएचडी कर रहे होंगे, उनको क्या करना है, अपनी पीएचडी के दौरान ही टीचिंग हो गया, एजुकेशन हो गया, राइटिंग रिलेटेड जो भी उनका जिस भी सब्जेक्ट में वो पीएचडी कर रहे हैं उसमें इन तीन चीजों में उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके अलावा चार से छह घंटे पर हफ्ते यानी कि पर वीक उनको क्या करना होगा, टीचिंग करना होगा जहां पर भी उनको बोला जाएगा करने के लिए, या फिर उनको असिस्टेंटशिप करनी होगी जिस भी लैब में वो अपना काम कर रहे होंगे। यहां पर देखिए एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, यूजीसी ने यह भी अलाउ कर दिया है कि जो पार्ट टाइम पीएचडी होती है, ठीक है, उसको भी अलाउ कर दिया है। जो 2009 और 2016 के रेगुलेशंस में जिसको डिसअलाउ कर दिया गया था, तो उसको भी यहां पर अलाउ कर दिया गया है। इन्होंने बताया कि पीएचडी में पहले क्या होता था, आपको अपना एक रिसर्च पेपर पब्लिश करना होता था किसी बहुत इंपॉर्टेंट जर्नल में, और दो बार पेपर प्रेजेंटेशन देनी होती थी किसी कॉन्फ्रेंस में जाके। ये सब आपको करना है अपनी थीसिस को सबमिट करने से पहले। पीएचडी में लोग थीसिस अपनी बनाते हैं जिस विषय पे वो पीएचडी कर रहे होते हैं, तो थीसिस सबमिट करने से पहले ये सारी चीजें करनी होती थी कि भाई आपको कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है, दो पेपर कॉन्फ्रेंसेस, और यहां पर रिसर्च पेपर पब्लिश करना है। अब इस चीज को भी यहां पर समाप्त कर दिया गया है कि जो पीएचडी स्कॉलर हैं वो अपना रिसर्च वर्क अपने कोर्स खत्म होने के बाद भी कर सकते हैं, और उसके बाद भी वो अपना जो प्रेजेंटेशन है, जो भी रिसर्च पेपर है, उसको पब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट यहां पर चीजें थी जो मैंने आपको बताई। अब अगर यूजीसी के बारे में बात करें तो ये चीज याद रखिएगा कि जो हमारे तत्कालीन शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, तो इन्होंने 1953 को औपचारिक रूप से यूजीसी का उद्घाटन किया था। 1956 में संसद के अंदर एक अधिनियम पारित करा गया था जिसके अंतर्गत इसको सांविधिक निकाय के रूप में यहाँ पर दर्जा दे दिया गया था। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो वो नई दिल्ली में है, और अगर इनके रीजनल क्षेत्रों की बात करोगे, जो रीजनल हेडक्वार्टर हैं, पुणे, हैदराबाद, कोलकाता, इन सब शहरों में आपको मिलेंगे। तो ये भी चीज याद रखिएगा, प्रारंभिक परीक्षा में यहाँ पे पूछ सकते हैं कि ये कैसा निकाय है, तो ये एक सांविधिक निकाय है। अगला आर्टिकल देखिए प्रश्न संख्या आठ पर आपको मिलेगा, इसको आप सेकंड पेपर से जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में चर्चा करते हैं। देखिए अभी आपने न्यूज सुनी होगी कुछ दिन पहले कि जो रूसी सेना है वो खेरसान प्रांत से पीछे हट रही है। इसी प्रकार देखिए एक न्यूज और सामने आई है कि जो फ्रांस है, ठीक है, तो ये क्या कर रहा है, साहेल क्षेत्र में, ये अफ्रीका का साहेल क्षेत्र है, अभी मैं इसको दिखाऊंगा मैप में, तो साहिल क्षेत्र से क्या कर रहा है, अपने मिशन को यहाँ पर इन्होंने खत्म कर रहे हैं। जो इनका मिशन था उसका नाम था बरखाने, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा, ये प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया है। तो मिशन बरखाने, ऑपरेशन बरखाने जो फ्रांस के द्वारा चलाया गया था 2013 में, अभी इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो इस मिशन को यहां पर फ्रांस ने समाप्त कर दिया है और माली क्षेत्र से अपने जो ट्रूप्स हैं उनको वापस बुलाया है। तो पहले तो एक बार साहिल क्षेत्र के बारे में जानते हैं, क्योंकि ये आर्टिकल जो है ये आईआर का भी आर्टिकल है और प्लस ज्योग्राफी के अंदर मैपिंग का भी आर्टिकल है, ठीक है। तो साहिल क्षेत्र के बारे में जानते हैं तो अफ्रीका में आप देखोगे ऊपर का जो ये क्षेत्र आप देख रहे हो ना, ये जो ऊपर का एरिया है ये बेसिकली क्या है, ये सहारा मरुस्थल वाला एरिया आ जाता है। जो नीचे वाला एरिया आ जाता है इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, सवाना घास भूमि का एरिया आ जाता है। तो इन दोनों के बीच में, अर्थात सहारा मरुस्थल वाला और सवाना वाला, इन दोनों एरिया के बीच में आप देखोगे तो ये वाला जो एरिया आपको दिख रहा है इसी को हम लोग साहिल क्षेत्र बोलते हैं। कुछ चीजें फैक्चुअल बता रहा हूं, सुन लेना ध्यान से, इंपॉर्टेंट है। ये एरिया स्टार्ट कहां से होता है, सेनेगल से स्टार्ट होगा और इरिट्रिया, इरिट्रिया के बारे में भी हम लोगों ने चर्चा करी थी, तो इरिट्रिया में जाके खत्म होगा, ठीक है। इरिट्रिया, इथोपिया, जिबूती और सोमालिया, इनको मिला के हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हीं को बोलते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका। तो ये भी चीज याद रखिएगा। तो यहां पर यह पता लग गया आपको कि साहिल क्षेत्र कौन सा होता है, ठीक है। मॉरिटानिया की बात करें, माली की बात करें, नाइजीरिया, चाड, सूडान, तो ये सारे एरिया किस में आते हैं, साहिल क्षेत्र में आते हैं। अब साहिल क्षेत्र के बारे में ऐसा बोला जाता है कि ना दुनिया में, वर्ल्ड के सबसे कम ज्यादा, सबसे कम विकसित एरिया यही इसी को बोलते हैं। सबसे ज्यादा गरीबी इसी एरिया में देखी जाएगी आपको, भुखमरी इसी एरिया में दिखेगी आपको, ठीक है। और अगर बात करी जाए आतंकवादी घटनाओं की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज्यादा हिंसक घटनाएं भी आपको देखने को मिलेंगी। तो इस वजह से ये एरिया चर्चा में रहता है। यही कहीं ना कहीं कारण है कि यहाँ के लोग जो हैं जब बहुत ज्यादा यहाँ पर दिक्कतें आती हैं तो यहीं से माइग्रेट होके और यूरोप की तरफ जाना स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे ये जो मिशन बरखाने था ना, इसके बारे में कि ये मिशन बरखाने फ्रांस ने कैसे यहाँ पर स्टार्ट कराया। देखिए होता क्या है, ये जो अफ्रीका का एरिया है ना, जितना भी अफ्रीका महाद्वीप देखते हो, यहाँ पर क्या है कि बहुत ज्यादा संसाधन के मामले में बहुत संपन्न है, परंतु इन दोष, देशों के पास ना इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि इस संसाधन को यहाँ से यूज कर पाएं, निकाल के यूज कर पाएं। तो क्या होता है, बहुत सारे यूरोपियन कंट्री की बात करें, यहाँ पर चाइना की बात करें, तो इन सब की निगाह इन सब अफ्रीकन क्षेत्रों में रहती है, जिससे कि ये इस अफ्रीका के क्षेत्र में जाएंगे और यहाँ के संसाधनों का दोहन करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अगर थोड़ा सा इतिहास में मैं आपको ले जाऊं तो जब उपनिवेश हुआ करते थे तो यूरोपीय देशों के उपनिवेश, जिस तरीके से ब्रिटिश ने भारत को अपना उपनिवेश बनाया था, उसी तरीके से और भी यूरोपीय कंपनियां थी, यूरोपीय देश थे जो एशिया में, अफ्रीका में अपने उपनिवेश स्थापित करना चाह रहे थे, ठीक है, कच्चे माल के लिए, बाजार के लिए, दासों के लिए। तो यहां पर बात करते हैं ना, जैसे फ्रांस वाला जो ये वाला एरिया है, ये किसकी कॉलोनी कही जाती थी, ये कॉलोनी कही जाती थी फ्रांस की। तो फ्रांस का यहाँ पर, फ्रांस ने अपना कंट्रोल यहाँ पर स्टैब्लिश करा था। तो बेसिकली यहाँ पर इसके कच्चे माल का उपयोग करना, प्लस यहाँ पर जो यहाँ के लोग थे उनको दास बनाना, तो ये मेन उद्देश्य था उनका। शुरू से ही आप देखोगे तो ये वाला जो एरिया, जैसे माली की बात करें ना, तो माली का जो एरिया था, यहाँ पर इन सब जगह पर हमको तानाशाह जो थे वो देखने को मिले। यहाँ पर मेन हमारे मुद्दा स्टार्ट कब होता है, ये बात है 1968 की, ठीक है। 1968 से 1991 तक माली में ऐसा देखा गया कि यहाँ पर जो तानाशाह थे उनका नाम था मूसा ट्राओरे, ठीक है, नाम याद रखिएगा, मूसा ट्राओरे। अब ये चूंकि तानाशाह थे, डिक्टेटर थे, तो इनका ऐसा नहीं था कि इनका विजन खराब था, ये चाहते थे कि जो पूरा माली है इसके लोगों को बहुत ज्यादा ये वैभव संपन्न करना चाहते थे। परंतु यहाँ पर हुआ क्या प्रॉब्लम कि यहाँ पर पड़ गया सूखा। अब देख रहे हो आप, सहारा मरुस्थल के पास का एरिया है, तो जलवायु इतनी अनुकूल यहाँ पे रहती नहीं है, और इतनी बड़ी मात्रा में सूखा पड़ा तो जितनी भी मूसा की जो पॉलिसीज थी वो यहाँ पर कुछ हेल्प कर नहीं पाई। जब कुछ हेल्प कर नहीं पाई ना, तो यहाँ पर लोगों ने अब इनको नापसंद करना शुरू कर दिया। दूसरा, यहाँ पर लोगों ने बोला कि अब यहाँ पर हम तानाशाह किसी को नहीं रखेंगे, अब यहाँ पर लोगों के द्वारा चुनी गई सरकार आएगी। तो यहाँ पर 1991 में तख्ता पलट यहाँ पे लोग कर देते हैं और इनको हटा दिया जाता है। ये सब मार्च के महीने में होता है, तो एक बार आप ये भी देखोगे कई बार लिखा होता है मार्च रिवॉल्यूशन के नाम से भी इनको जानते हैं। 1991 के बाद लोग यहाँ चुनाव होते हैं, लोगों के द्वारा चुनी गई सरकार आती है, ये सब कुछ आराम से चल रहा होता है। परंतु 1991 से लेकर दो हज़ार बारह, 2012 में फिर से दिक्कतें यहाँ पर आना स्टार्ट होती हैं। क्यों? देखिए, आपको पता है यहाँ पर आपको नाइजर देश दिख रहा है, इसी के ऊपर एक देश है जिसको बोलते हैं लीबिया, नाम सुना होगा आपने। और लीबिया में ही एक तानाशाह है जिसको जाना जाता है गद्दाफी के नाम से, ठीक है, बहुत फेमस नाम है ये। तो गद्दाफी यहाँ पे रूल करते थे बहुत समय तक, और यहाँ पर इस पूरे क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पर जैसे अभी जो आतंकवादी संगठन जिनके बारे में मैं आपको चर्चा करूंगा, पहले यहाँ पर कुछ नहीं था, क्योंकि यहाँ पर गद्दाफी का बहुत अच्छा कंट्रोल था, तो कोई भी ऐसे लोकल के ग्रुप्स ना ऐसे हिंसात्मक गतिविधियां यहाँ पर करते नहीं थे। परंतु 2011 में गद्दाफी की यहाँ पर हत्या हो जाती है। उस हत्या के बाद अब ये वाला जो एरिया है ना, ये काफी ज्यादा यहाँ पर इंसर्जेंसी देखने को मिलती है। कैसी इंसर्जेंसी? अब आप देख पा रहे हो इस डायग्राम में कि बहुत सारे आपको यहाँ पर ग्रुप देखने को मिल रहे होंगे, जैसे अंसारुल इस्लाम, ये वाला ग्रुप देखिए आप, ठीक है, बुर्किना फासो में था। बोको हराम सबसे फेमस ग्रुप, इसी तरीके से इस्लामिक स्टेट और आईएसआईएस भी वही दौर था 2010 और 11 का कि जब आईएसआईएस भी अपने पैर पसार रहा था, तो उसी दौरान यहां पर ऐसे सारे ग्रुप देखने को मिले। प्लस दूसरा, माली में क्या था ना, माली का एक प्रॉब्लम यह भी था कि माली में एक समुदाय था, एक इनका ग्रुप था, उसको बोलते हैं तुआरेग, ठीक है। ये जो तुआरेग ग्रुप था ना, इन्होंने क्या करा, ये पहले गद्दाफी के साथ ही काम करते थे, बट गद्दाफी की हत्या के बाद इन्होंने क्या करा कि गद्दाफी के जो हथियार थे वो अपने पास रखना स्टार्ट किया, और दूसरा अल कायदा जो ग्रुप है ना, इसके साथ मिल गई ये, अल कायदा के साथ मिल गए और प्लस तुआरेग, इन दोनों ने अब उत्तरी माली जो एरिया था यहां पर अपना कब्जा करना स्टार्ट किया। जब यहां पर माली पर कब्जा करना स्टार्ट करा तो यहां पर जो शासन, जो सरकार थी, जो मैंने आपको बताया, तब तो लोगों के द्वारा चुनाव होने लग गए थे, तो वो बहुत ज्यादा परेशान होने लगी। उनके कंट्रोल से जब चीजें बाहर हो गई तब उन्होंने फ्रांस को बोला कि आप मेरी हेल्प करो। अब आप कहोगे कि उन्होंने फ्रांस से क्यों हेल्प मांगी, तो देखिए जैसा मैंने पहले आपको बताया कि ये सब एरिया जो आप देख रहे हो यहाँ पे माली और बेसिकली नाइजर वाला जो एरिया था, ये फ्रांस की कॉलोनी कभी ना कभी था, दूसरा देखिए होता क्या है, जैसे ही माली में ज्यादा या नाइजर की बात करें, चाड की बात करें, तो यहां पर हिंसाएं होती हैं तो लोग उत्तर की ओर माइग्रेट करना स्टार्ट करते हैं। उत्तर में जो ये आप देख रहे हो अब यूरोप स्टार्ट हो जाएगा और स्पेन तो बिल्कुल मोरक्को से जुड़ा हुआ है, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर को क्रॉस करके ही लोग कहां पर पहुंचेंगे, स्पेन में, और स्पेन से ही लोग कहां पहुंच सकते हैं, फ्रांस में, जर्मनी। तो यूरोप को एक ये भी डर था कि यहां से ना ये लोग जो है माइग्रेट होकर जो प्रवासी हैं उनकी संख्या यहाँ पे बढ़-, बढ़ती ना चली जाए। और दूसरा फ्रांस की कॉलोनी भी था, तो फ्रांस ने 2013 में ऑपरेशन स्टार्ट करा जिसका नाम था ऑपरेशन बारखाने। फ्रांस ने 5000 की ट्रूप्स अपनी भेजी थी माली पर, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूं इनकी ट्रूप कहां रहती थी। ये आप देख पा रहे हो, ये ऑपरेशन बरखाने अफ्रीका में चल रहा था। तो जो फ्रेंच फोर्सेस थी ना, उसमें देखो हेडक्वार्टर इनका कहां पे मिलेगा, चाड में, ठीक है। जमीना करके एक जगह है, वहां पर इनका हेडक्वार्टर था। बाकी ये जो आप ब्लू कलर से देख रहे हो ये सब फ्रांस के मिलिट्री बेस आपको देखने को मिलेंगे। माली में भी देखने को मिलेगा, मारितानिया में भी आपको देखने को मिलेगा। 3000 ट्रूप्स थे, 6 फाइटर जेट्स थे, ड्रो-, ड्रोन्स थे, रफाल विमान यहां पर भी फ्रांस ने तैनात कर रखे थे इन सारी चीजों से लड़ने के लिए, ताकि जो माली है इस क्षेत्र में शांति आ जाए। तो ऑपरेशन बरखाने के बारे में आपको तो पता लग गया होगा, ठीक है। दूसरा एक फ्रांस यहां पर यह भी आगे आ गया था कि देखिए यहां पर क्या है, चाइना का भी अपना, चाइना भी अपना प्रभुत्व स्थापित करने की प्रयास कर रहा है, क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा मैंने आपको बताया प्राकृतिक संसाधन है। तो यूरोप को यह भी एक खतरा है कि अगर यहां पर चाइना का प्रभुत्व बन गया तो चाइना हमारे और पास आ जाएगा। इसलिए यूरोपियन देश जो हैं यहां पर ट्रूप्स भेज रहे थे यूएन के साथ। देखिए आप जानते हैं कि फ्रांस ने ऐसा किया क्यों। देखिए फ्रांस में ना, जैसे बात करी जाती है माली, बुर्किना फासो और गिनी, इन सब जगह जो भी शासक आता है ना उसके फ्रांस के साथ संबंध अब अच्छे नहीं रहे। दूसरा कारण यह भी रहा कि जो वहां पर विद्रोही समूह थे, ठीक है, उनसे जब वहां की सरकारें शांति समझौते की बात करती हैं तो वो बात करना भी फ्रांस को थोड़ा सा ये तिरस्कारपूर्ण लगता है कि देखिए फ्रांस ने अपने सोल्जर्स वहां पर डिप्लॉय कर रखे हैं, तो ये जो मुठभेड़ होती है तो इसमें उसके सोल्जर्स भी शहीद होते हैं। तो ये कहीं ना कहीं आप अगर मेरे बिहाफ पे जाके बात करते हो, हमको नहीं बताते हो, तो ये फ्रांस को कहीं ना कहीं खराब लगता है। दूसरा ऑपरेशन जो बरखाने है, इसको भी कोई बहुत बड़ी सक्सेस नहीं कही जाती है, क्योंकि यहां पर देखिए हुआ क्या, जब से फ्रांस ने ऑपरेशन बरखाने स्टार्ट किया ना, तब से वहां पे लोगों का जो विरोध था वो फ्रांसीसी भावना जो थी अगेंस्ट में फ्रांस के आ गई। ऐसा क्यों था? क्योंकि उसके बाद से वहां पर और ज्यादा जो ग्रुप थे वो लड़ाई करना स्टार्ट कर दी और ज्यादा हिंसाएं घटनाएं वहां देखने को मिली, जबकि ऐसा देखा जा रहा था कि इसके बाद वो जो ग्रुप्स हैं वो लड़ाई नहीं करेंगे। फ्रांस का एक और आरोप था कि भाई रशिया की एक कंपनी है जिसका नाम है वैगनर, तो इस ये कंपनी माली के अंदर क्या करती है कि फ्रांस के अगेंस्ट में प्रोपेगेंडा फैलाती है, तो एंटी फ्रांस जो सेंटीमेंट्स है वहां के लोगों में फैलाने का प्रयास करती है और फ्रांस को दूसरा बदनाम कर रही है। तो ये कुछ रीजन रहे कि फ्रांस ने इस 2013 के मिशन से बैकआउट कर लिया है। अब वो अपने ट्रूप्स को उसने आदेश दे दिया है कि आप वापस फ्रांस में आ जाइए। अगला आर्टिकल देखिए प्रश्न संख्या 6 पर आपको देखने को मिलेगा। इसको आप थर्ड पेपर यानी कि पर्यावरण से जोड़ सकते हैं। देखिए कुछ दिन पहले हिंदू के एडिटोरियल में ये एडिटोरियल आया था जहां पर भारत के भूजल के बारे में हम लोगों ने चर्चा करी थी कि यहाँ पर जो भारत का ग्राउंड वाटर है उसका जो लेवल है वो पिछले 18 वर्षों की तुलना में जितना हम लोग ग्राउंड वाटर खर्च करते थे उतना नहीं खर्च कर रहे हैं। जैसे कि इस आर्टिकल में निकला हुआ था कि अगर 2022 की बात करें तो 2022 में भारत के अंदर जो टोटल भूजल था वो चार सौ सैंतीस बिलियन क्यूबिक मीटर था। हमने इसमें से यूज कितना करा? दो सौ उनतालीस केवल यूज करा है। इसी तरीके से दो, 2020 में जो आंकड़ा आया था तो भारत के पास टोटल था 436 और हमने यूज करा था 245, देखिए दो सौ उनतालीस से ज्यादा था। इसी तरीके से 2017 में जो आंकड़ा आया था उसमें 432 टोटल था और हमने यूज कितना करा था दो सौ उनचास, तो ये भी देखिए इससे ज्यादा था। तो हमने पिछले 18 वर्षों में यहां पर ऐसा कहा गया था कि 2004 में हमने यूज करा था टोटल 231 और इसके बाद अब जाके 2022 में हमने दो सौ उनतालीस यूज करा है। तो हमने भारत के अंदर जो भूजल है उसका बहुत कम यूज करा है। बट इस आर्टिकल में ना राइटर यहां पर बता रहे हैं कि जो ये आंकड़े निकाले गए हैं ना इसमें कमी है। कौन सी कमी? जिस हिसाब से ये प्रक्रिया फॉलो करी जाती है कि आप टोटल नंबर भूजल निकालते हो कि इतना भूजल है, उसमें कितना यूज करा गया उतना निकालते हो, तो ये जो प्रक्रिया से आप निकालते हो जिस प्रोसेस से, उसमें त्रुटि है, इस प्रोसेस को बदलना चाहिए, राइटर ऐसा बोलते हैं। राइटर ने यहां पर बताया कि भाई देखिए यहां पर अगर 2004 के बाद से हमने इतना कम भूजल यूज करा है तो जो ग्राउंड वाटर है वो ज्यादा होना चाहिए। बट बहुत सारे राज्यों का उदाहरण यहां पर लेते हैं राइटर, वो बताते हैं कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, इन सब जगह पर जो वाटर लेवल है वो तो बहुत ज्यादा मात्रा में गिर गया है। दिल्ली का आप जानते ही हो कितना ज्यादा वाटर लेवल नीचे चला गया है। इसी के साथ साथ राजस्थान और गुजरात, ये दो ऐसे राज्य हैं जहां पर खतरा मंडरा रहा है भूजल के और नीचे जाने का। तो यानी कि जो आपने रिपोर्ट निकाली है उसमें जो आंकड़ा निकाला है उसकी कैलकुलेशन में कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक है। दूसरा राइटर यहां पर ना कुछ सोल्यूशन बताते हैं कि हम और क्या काम सरकार यहां पर कर सकती है। तो उन्होंने बताया यहां पर कि भारत के अंदर ना कोई भी सेंट्रल लॉ नहीं है जो ग्राउंड वाटर के यूज पर नियम बना सके। हर राज्य के अपने अलग-अलग नियम होते हैं। दिल्ली है उसका अलग, अपना अलग नियम है, उत्तर प्रदेश उसके अप-, अपने अलग नियम है कि किस, कितना लेवल तक ग्राउंड वाटर को यूज करना है, जबकि एक नेशनल लेवल पर ऐसा नियम कानून होना चाहिए। यहां पर बताया गया कि एक नेशनल वाटर पॉलिसी का जो ड्राफ्ट आया था ना, उसमें यह बोला गया था कि जो भी जल गहन फसलें होती हैं उनका स्थानांतरण करना चाहिए जिस फसल में जल कम लगता है, जैसे गन्ना हो गया, चावल हो गया, इन फसलों को उगाने के लिए बहुत ज्यादा जल की मात्रा लगती है। तभी तो आप देखोगे कि धान की बुआई के लिए सीधी धान बुआई, डायरेक्ट सीडिंग जो डीएसआर प्रोसेस है उसको लाया गया। तो इन फसलों को हमें कम उगाना चाहिए, इनकी जगह पर हमें वो फसलें उगानी चाहिए जो पानी को कम यूज करती हैं। दूसरा यहाँ पर राइटर बताते हैं कि जो उद्योग होते हैं, पानी सबसे ज्यादा कहाँ पे लगता है? एक तो कृषि में लगता है, ठीक है, दूसरा हमारे घरू-, घरेलू उपयोग में लगता है, तीसरा उद्योगों में लगता है। तो उद्योगों में जो आप फ्रेश वाटर क्यों यूज करते हैं? आप एक काम करिए ना, जो वाटर थोड़ा सा एक बार यूज हो चुका होता है, तो अपने ही उद्योग में कुछ ऐसा प्लांट लगाइए जिससे कि आप उस वाटर को वापस से रिसाइकल कर सको, वापस से उसको रीयूज कर सको। तो उस जो भी थोड़ा बहुत गंदा वाटर होगा उसको आप वापस से रिसाइकल करिए और उसका पानी आप अपने उद्योगों में यूज करिए। अब जैसे कि हम लोगों ने देखा कि भूजल में जो कमी आती है ना, तो उसके मुख्य मुख्य कारण क्या होते हैं। कृषि सबसे मेन कारण होता है, क्योंकि कृषि में सिंचाई के माध्यम से बहुत ज्यादा जल का उपयोग करा जाता है। अब अगर उस जगह पर बैठ के उसकी निगरानी नहीं करी जा रही है ना, तो कभी-कभी क्या होता है कि वही भूजल एक्सेस मात्रा में, अधिक मात्रा में इन्हीं खेतों में चला जाता है, जिससे कि हमारा जो भूजल है वो वेस्ट होता है। प्लस जो जल गहन, मैंने जैसे आपको बताया कृषि है, उसमें बहुत अधिक जल की मात्रा लग जाती है। तो यहाँ पर ऐसी फसलें उगानी चाहिए जिसमें कम जल की मात्रा लगे। प्लस जो अनुवांशिक फसलें हैं, तो या तो फसलों के अनुवांशिकी में इस तरीके का बदलाव हो जिसमें से वो कम जल में भी उनको उगाया जा सके। उद्योग जो होते हैं बहुत ज्यादा यूज करते हैं इस भूजल का। दूसरा, कोई भी रेगुलेशन है, जैसे मैंने आपको बताया राष्ट्रीय स्तर पे कोई भी इसका नियम नहीं है। संघीय मुद्दा मतलब हो जाता है कि यहां पर बात आ जाती है राज्य वर्सेस केंद्र की। अब जो जल है वो मुद्दा किसका हो जाता है, राज्य का। तो केंद्र, हो सकता है कि केंद्र ने इसी वजह से इस पर कोई भी आज तक नियम नहीं बनाया, तो वो यही उम्मीद करते हैं कि जो राज्य है वो जल संरक्षण में, भूजल के संरक्षण में कार्य करेगा। तो इन पॉइंट्स को भी याद रखिएगा। चलिए आज मैं आपसे दो प्रश्न पूछता हूं। पहला, फूड फोर्टिफिकेशन के बारे में आपको बताना है कि ये किसे कहते हैं। दूसरा, मैंने मॉडर्न हिस्ट्री से प्रश्न लिया है कि दिल्ली दरबार के बारे में आपको बताना है कि अभी तक कितने दिल्ली दरबार आयोजित करे गए, कब कब। अब मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न में नजर डालते हैं। तो पहला प्रश्न, क्या आपको लगता है कि डेटा संरक्षण के प्रति भारत सरकार की मंशा डेटा स्थानीयकरण के पक्ष में है? समालोचनात्मक विश्लेषण करें। दूसरा प्रश्न है, देश में भूजल की कमी की स्थिति पर चर्चा करें और इससे जुड़ी समस्याओं के बारे में बताएं, उपायों को भी सुझाव दें। दोनों ही प्रश्न करने का प्रयास करिएगा। जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि आप मेरे से कोई प्रश्न पूछ सकते हैं, तो महालक्ष्मी ने एक प्रश्न पूछा था हिंदू एनालिसिस में कमेंट करके कि लक्ष्मीकांत और स्पेक्ट्रम के नोट्स बनाने होते हैं कि इनको किताब में ही अंडरलाइन करके पढ़ें। देखिए महालक्ष्मी, इसके नोट्स आप बना लीजिए, शॉर्ट नोट्स बनाइए, पहली बार में नोट्स मत बनाइएगा। यदि कोई भी चैप्टर दोनों ही पुस्तकों में आप पहली बार पढ़ रहे हो तो एक बार उसको रीड कर लीजिएगा समझ समझ के। दूसरी बार जब उसको आप पढ़ेंगे तब आप उसके शॉर्ट में नोट्स बना लीजिएगा। तो नोट्स बना लोगे तो आपको बार-बार वो मोटी सी किताबें ना खोल के देखनी नहीं पड़ेंगी। आपके अपने सेल्फ नोट्स होंगे। तो मैंने आपको कई बार उसके फायदे बताए हैं। एक तो फायदा होगा कि आपकी लेखन शैली डेवलप होगी, दूसरा अपने द्वारा बनाए गए नोट्स आपको बहुत जल्दी याद हो जाएंगे। जाहिद का प्रश्न था कि 2024 में इनको एग्जाम देना है तो उसके लिए अभी से नोट्स बनाने हैं, करंट अफेयर्स को पढ़ना है। तो देखिए जाहिद, अब 2022 तो एकदम एंड पे आ गया है, तो ये मान के चलिए कि अप्रोक्सीमेटली 1 से 1.5 वर्ष का करंट अफेयर्स आपको याद होना चाहिए, ठीक है।
प्लस क्या होता है ना, कभी-कभी कुछ ऐसी न्यूज आती हैं जो हमारे आने वाले कई वर्षों तक इंपॉर्टेंट रहती हैं। अब जैसे उदाहरण के तौर पे रूस यूक्रेन के बीच में जो मुद्दा चल रहा है, ठीक है, तो ये आने वाले समय में 2-3 साल तक इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इसके बारे में जो भी करंट आप पढ़ रहे हो तो उसको एटलीस्ट समझते चलो, शॉर्ट में नोट करते चलो, ठीक है। दूसरा, अभी बेसिक पे ज्यादा फोकस करिए आप, एनसीईआरटीज वगैरह पे पढ़ना स्टार्ट करिए, ठीक है। तो आज के सत्र में बस इतना ही रखते हैं। मैं आशा करता हूं आज का सत्र आपको अच्छा लगा होगा। आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसका आंसर करने की। अब मिलते हैं द हिंदू के अगले सत्र में कुछ नए आर्टिकल्स के साथ। तब तक अपनी पढ़ाई करते रहिए, स्वस्थ रहिए और सबसे इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखिए। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।